नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार parikshaplus में। यूपीपीआरपीबी के द्वारा जो टाइपिंग टेस्ट आपका एसआई, एएसआई और अकाउंटेंट वालों का होना है, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, 18 तारीख से टाइपिंग जो है जो बताया गया था वो आपका स्टार्ट कर दिया गया। उसकी लिस्ट भी आ गई है कि किनका किनका 18 तारीख को, किनका 19 को है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको उससे रिलेटेड जो ये निर्देश आपको जो जारी किया गया है बोर्ड की वेबसाइट पर, ये निर्देश आपको आपके एडमिट के साथ, एडमिट कार्ड के साथ भी मिलेगा, ठीक है। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड किए हो तो वहाँ पर भी आपको ये निर्देश देखने को मिलेगा। तो वही बोल रहा है कि जो 18 तारीख से आपके जितने भी लोग डीवी में क्वालिफाई किए थे उनके 18 तारीख से टाइपिंग टेस्ट होना है। उस टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है कि क्या-क्या आपको लेके जाना है, कैसे सावधानियां बरतना है, उसके बारे में एक बार हम लोग जिक्र कर लेते हैं। और साथ ही साथ एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि जैसे कुछ बच्चे अगर कहीं सेलेक्टेड हैं भाई, अगर आप लोग अपने दोस्तों का आप जो देख रहे हो कि बेरोजगारी का ऐसा माहौल चल रहा है, बच्चों ने हमसे कहा सर एक बार आप बोल दीजिएगा कि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम में फाइनली सेलेक्ट हो चुके हो तो मेरी आपसे यही अनुरोध है कि आप टाइपिंग पर मत जाना, क्योंकि आपके वजह से हो सकता है किसी एक घर में जो है रोशनी आ जाए। आप मेरी बातों को समझ सकते हैं। जो भी लोग अगर एसआई में सेलेक्टेड हैं उनका जो है मेडिकल होने वाला है, और एएसआई में भी सेलेक्टेड हैं तो मैं उनसे यही अनुरोध करूंगा कि आपका वहाँ फाइनल सिलेक्शन होना ही है, तो आप किसी एक को आप, अ, पकड़िए, क्योंकि वहाँ से क्या हो जाएगा, किसी एक बच्चे का जो है सीट आपको जो है उनके घर की दुआएं लगेंगी, उनके रिश्तेदारों की दुआएं लगेंगी, क्योंकि उनके लिए जो है एक सीट बहुत मायने रखता है। तो मेरी बातों को गौर करिएगा आप लोग, अगर कोई बच्चा कहीं भी सेलेक्टेड हो चुका है तो वो हो सके तो अपना जो है टाइपिंग टेस्ट ना देने जाए। मैं बस एक अनुरोध आप लोगों से कर सकता हूँ, प्रार्थना कर सकता हूँ कि बाकी जो बच्चे हैं उनके लिए जो है वो सीट मायने रखती है, ठीक है। चलिए तो एक बार यहाँ पर देख लेते हैं कि अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश क्या-क्या दिया गया है, ठीक है। चलो हम्म, बोला टंकण परीक्षा कंप्यूटर पर आयोजित किया जाएगा। ये सब जानते हो कि आपकी जो है कंप्यूटर पे होगी। टंकण परीक्षा की अवधि 15 मिनट होगी, ये भी आप लोगों को मैंने बता ही दिया था। अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट में उपस्थिति होने के लिए मूल आधार कार्ड, ठीक है, ये ई आधार की हार्ड कॉपी भी स्वीकार की जाएगी, को मूल प्रवेश पत्र के साथ प्रस्तुत करना अनिवार्य है। मतलब आपको आधार कार्ड या ई आधार कार्ड की हार्ड कॉपी अगर आप लेके जाते हो तभी भी आपको स्वीकार किया जाएगा। आधार कार्ड की एक फोटोकॉपी कक्ष निरीक्षक को सौंपनी होगी, मतलब आपको फोटोकॉपी कक्ष निरीक्षक को सौंप देना। इसके बिना अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट के लिए अनुमति नहीं दी जाएगी, कोई भी अन्य पहचान पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा।
आधार कार्ड के अलावा साफ-साफ लिखा है कि आप पैन कार्ड और चाहे कुछ भी आपका जो है पहचान पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो आधार कार्ड कंपलसरी है। क्या कह सकते हो कि जो आपका आधार कार्ड है ये कंपलसरी है, इसको भूलना मत कोई। क्या होते हैं, सोचते हैं कि चलो हमने नहीं लिया है, ड्राइविंग लाइसेंस है, वो काम चल जाएगा। यहां बोला अन्य पहचान पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो समझ सकते हो आप लोग कितनी जरूरी है आधार कार्ड। टंकण परीक्षा पूरा होने तक किसी भी अभ्यर्थी को टाइपिंग टेस्ट रूम छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। ठीक है, अभ्यर्थी निर्धारित समय से पहले परीक्षा जमा नहीं कर पाएंगे। हाँ, कुछ बच्चों का यह था कि सर स्पीड डिक्रीज हो जाएगी, यहां बोला निर्धारित समय से पहले परीक्षा जमा नहीं कर पाएंगे और अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट में जल्दीबाजी से बचना चाहिए। ठीक है, कि आपका जो समय है उसी पर आपका जो है सबमिट होगा। ठीक है, आपकी स्पीड कितनी भी हो, जितना उसने स्पीड मांगा है उससे कम तो नहीं होगा ना। आप आप एक्यूरेसी मेंटेन कर लो, आपकी स्पीड 50-60 भला ही हो, उसका कोई बावजूद तो नहीं है, मार्क्स तो स्पीड का मिलता नहीं है आपको। आप अगर जल्दी टाइप कर लिए हो तो वो भी जान रहा है कि मेरा अगर ओवरऑल मैं कहूं कि 500 आपका वर्ड है, 15 मिनट दिया गया तो 33.33 की स्पीड आएगी आपकी, तो 30 से 30 ही तो इंग्लिश में मांगा है लेकिन 33 बन रहा है, तो 30 से कम तो कभी नहीं होगा। ऐसे हिंदी में भी 26 के अप्रॉक्स 27 के अप्रॉक्स पहुंचेगी आपकी जब करोगे पूरे 15 मिनट, तो डिक्रीज होकर ऐसा नहीं है कि आपका मिनिमम से कम हो जाएगा। तो वो जो समय आपका बच रहा है उसमें आप एक्यूरेसी अपना मेंटेन कर लो, ठीक है, वो आपके लिए बेहतर होगा। मॉक टेस्ट की जो लिंक है आपको यहां पर देखो, जो मॉक टेस्ट की लिंक है, हाँ, जो मॉक टेस्ट की लिंक है यहां पर, इसको ध्यान से देख लो। वो आपको मैंने पहले भी बता दिया था कि आप लोग जो लोग मॉक टेस्ट न दिए हो दे लें। इस वाले पे है twenty online application dot form dot O R G में। अपने आप को टाइपिंग सॉफ्टवेयर से परिचित होने के लिए इस लिंक पर उपयोग कर लें कि टाइपिंग सॉफ्टवेयर आपका कैसा होगा, आयोग ने पहले आपको दे दिया, तो इस लिंक पर आप जाकर टाइपिंग टेस्ट दे लें। अभ्यर्थियों को एडमिट कार्ड में उल्लिखित रिपोर्टिंग समय के अनुसार परीक्षा केंद्र पर रिपोर्ट करना होगा। उसके बाद से बोला है कि सीबीटी परीक्षा के दौरान कैप्चर किए गए बायोमेट्रिक्स को टाइपिंग टेस्ट परीक्षा केंद्र पर सत्यापित किया जाएगा। ठीक है, जो आपने सीबीटी परीक्षा के दौरान कैप्चर किया गया बायोमेट्रिक्स था, जब आपका ऑनलाइन एग्जाम हुआ था तो आपकी बायोमेट्रिक्स हुई थी, तो वही बायोमेट्रिक्स आपकी फिर से जब यहाँ पे आप कराओगे तो चेक किया जाएगा क्रॉस कि वही अभ्यर्थी है कि कोई और तो नहीं है। एक बार सत्यापित होने के बाद अभ्यर्थी के नए बायोमेट्रिक्स और फोटोग्राफ टंकण परीक्षा केंद्र पर कैप्चर किए जाएंगे। जब एक बार आपका यह हो जाएगा क्रॉस चेक कि आप वही अभ्यर्थी हैं, तो फिर आपका एक नया बायोमेट्रिक होगा और वो चीजें फिर कैप्चर करके रखी जाएंगी। टंकण परीक्षा प्रवेश पत्र में उल्लेखित गेट बंद करने के समय के अनुसार परीक्षा केंद्र का मुख्य द्वार बंद कर दिया जाएगा, जो भी आपका है। मुख्य द्वार बंद होने के बाद किसी भी अभ्यर्थी को टाइपिंग टेस्ट स्थल में प्रवेश करने की अनुमति। जो भी आपके एडमिट कार्ड में लास्ट क्लोजिंग डेट लिखा हुआ है भाई उससे पहले पहुंच जाना। आपके लास्ट में जॉब से रिलेटेड भाई संबंधित है तो मैं ये नहीं कहूंगा कि आप लेट लपाट पहुंचो इन सब चीज़ों में, ठीक है, कोई अच्छी बात नहीं है। और देख लेते हैं क्या क्या जरूरी निर्देश हैं इन सब चीज़ों को। ये प्रवेश पत्र केवल उल्लेखित परीक्षा तिथि के पाली के लिए ही मान्य होगा। किसी भी परिस्थिति में टंकण परीक्षा की तिथि, शिफ्ट, केंद्र या परिवर्तन की अनुमति नहीं है। इस बात को ध्यान रखिए, आपका कुछ भी लगा हो उस दिन, लेकिन यहाँ पहले यहाँ देख लो कि आयोग ने बोल दिया है कि किसी भी परिस्थिति में टंकण परीक्षा की तिथि, शिफ्ट या केंद्र में परिवर्तन की अनुमति नहीं दी जा रही है। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे परीक्षा में कम से कम एक दिन पहले अपने परीक्षा केंद्र और उस तक पहुंचने का पता लगा लें ताकि वे टंकण परीक्षा में दिन समय केंद्र पर पहुंच सके। मतलब आप वही बोल रहे हैं कि एक बार अपने परीक्षा केंद्र का पता लगा लो ताकि आप अपने परीक्षा के समय समय पर पहुंच सको। केवल निर्धारित अभ्यर्थियों को उनके संबंधित समय स्लॉट के लिए टंकण परीक्षा केंद्र में अनुमति दी जाएगी, ऐसा नहीं कोई और चला जाए। सभी अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे टंकण परीक्षा केंद्र पर कोई कीमती सामान ना ले जाएं, क्योंकि अभ्यर्थी के सामान के लिए सुरक्षित रखने के लॉकर की व्यवस्था कोई भी प्रावधान नहीं है। इसकी सुरक्षित अभिरक्षा के लिए यूपीपीआरबी जिम्मेदार नहीं होगा। अगर आप, आप कोई भी सामान खो जाता है, अगर ऐसी सामान लेके जाते हो, ठीक है, फोन वोन वो सब साफ साफ बोल दिया कि भैया आप ले जाओ, अपने जिम्मेदारी पर ले जाओ, यूपीपीआरपीबी की जिम्मेदारी नहीं है कि आपका कोई भी सामान टाइपिंग पे सामान लेके जाते हो, बैग वैग में जमा करके रखते हो और खो जाता है तो उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। एडमिट कार्ड में दिया गया फोटो चिपकाने वाले स्थान पर कृपया पासपोर्ट आकार का इतने सेंटीमीटर की रंगीन फोटो चिपकाएं। फोटो वही होना चाहिए जो ऑनलाइन आवेदन के समय आपने अपलोड किया है। आपको एडमिट कार्ड पे वही फोटो जो आपके टाइपिंग का एडमिट कार्ड है वही फोटो लगाना है जो आपके एग्जाम में जो आपका एडमिट कार्ड ऑनलाइन एग्जाम देते समय आपने आवेदन के समय जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा था वही होना चाहिए। टंकण परीक्षा केंद्र पर पहुंचने पर अभ्यर्थियों की प्रवेश पत्र और पहचान प्रमाण के सत्यापन के बाद ही टंकण परीक्षा टर्मिनलों तक पहुंचने की अनुमति दी जाएगी। आपका एक बार प्रवेश पत्र देखा जाएगा और आपका जो है <clears throat> पहचान पत्र जो है आधार कार्ड वो मिला लिया जाएगा, तभी आपको अंदर जाने दिया जाएगा। पहचान मिलान ना होने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अभ्यर्थियों को उपस्थिति पत्रिका में हस्ताक्षर करने तथा दोनों हाथों के अंगूठा में छाप देना होगा। ये सब आपका बायोमेट्रिक्स हो गया एक तरह से। टंकण परीक्षा हाल छोड़ने से पहले उम्मीदवार को मूल प्रवेश पत्र पर हस्ताक्षर कर कक्ष निरीक्षक को जमा करना होगा। जो आपका टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड होगा, मूल प्रवेश पत्र बोला है ना यहाँ पर, प्रवेश पत्र पर हस्ताक्षर कर साइन करके उसको आपको क्या देना होगा, कक्ष निरीक्षक को जमा करना होगा आपके टाइपिंग के एडमिट कार्ड को। उसके बाद आपका क्या बोला गया है उसको देख लेते हैं।
<clears throat> चलिए यहाँ बोला है <clears throat> मिलने के लिए, पहचान मिलान ना होने के लिए, हाँ टंकण परीक्षा हाल छोड़ने से पहले उम्मीदवार को मूल यह बता दिया, अभ्यर्थियों को निम्नलिखित वस्तुओं की परीक्षा कक्ष के अंदर ले जाने की अनुमति नहीं होगी। कौन कौन से देखो, पाठ्य सामग्री, मुद्रित या लिखित कोई भी, कागज के टुकड़े, ज्यामिति pencil box, plastic pouch, calculator, credit debit card, ये सब आपको कुछ नहीं ले जाना है पर्स में, ठीक है। स्केल, लेखन pad, pen drive, eraser, lock, table, electronics pen, scanner जैसी कोई भी स्टेशनरी वस्तु नहीं आपको ले जाना, क्योंकि आपका एग्जाम स्टेशनरी से रिलेटेड नहीं है, टाइपिंग से रिलेटेड है, तो ये कोई भी वस्तु आपको लेके नहीं जाना है। समझ गए इस बात को ध्यान रखिएगा आप लोग कि भूल से कोई क्रेडिट कार्ड और वो सब लेके मत जाइएगा, जो भी आपके साथ जाएगा बाहर उसे रखवा लीजिएगा, ठीक है, उनको दे दीजिएगा। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट जैसे मोबाइल फोन, कैमरा, घड़ी, स्मार्ट वॉच, स्मार्ट घड़ी, Bluetooth device, earphone, microphone, pager, हेल्थर, कुछ भी नहीं। बटुआ, काले चश्मा, हैंडबैग, टोपी, कोई भी खाने योग्य खुला हुआ पैक किया हुआ है, कुछ भी नहीं लेकर जाना है। टंकण परीक्षा लैब के अंदर अभ्यर्थी केवल admit card, photo ID proof, पानी की बोतल ले जाने की अनुमति है, ठीक है। सिर्फ एडमिट कार्ड, पहचान पत्र और पानी की बोतल ले जा सकते हो। टंकण परीक्षा के लिए अभ्यर्थी अपनी सीट चुनने की अनुमति नहीं दी जाएगी। जो आपको सीट दिया जाएगा उसी पर आपको बायोमेट्रिक के बाद वहां बैठना है। टंकण परीक्षा के दौरान अभ्यर्थी को पूरी तरह शांति बनाए रखना चाहिए। अभ्यर्थियों या बाहरी लोगों के बीच किसी भी रूप में संचार नहीं होना चाहिए। अभ्यर्थियों को दिया गया गद्यांश का डाउनलोड या प्रिंट करने का प्रयास नहीं करना चाहिए, अन्यथा इससे <clears throat> अनुचित, अनुचित साधन के प्रयास के रूप में माना जाएगा। अगर आप कहीं भी गद्यांश को पता चले कंट्रोल पी दबा के कुछ कर रहे हो, तो इसीलिए मैंने बताया था कि भैया जो जो वैन है उसको दबाने की कोशिश भी मत करना कि ये की चल रही है कि नहीं चल रही है, पता चले आपको वो गलती से आपको समझ ले कि कुछ और ही करने आए हो तो गड़बड़ ही हो जाएगा। यदि कोई अभ्यर्थी अपने आवंटित सीट के बिना अनुमति के बदलता है तो वह किसी भी कागजात दस्तावेजों का आदान प्रदान अन्य अभ्यर्थियों के साथ करते हुए पाया जाता है तो अभ्यर्थियों को परीक्षा से वंचित कर दिया जाएगा। अगर कुछ भी ऐसी स्थिति में आपको पाया जाता है कि आप कुछ भी किसी की हेल्प कर रहे हो तो वहां पे आपके साथ दिक्कत हो सकती है। यूपीपीआरपीबी परीक्षा पुनर्निर्धारण का अधिकार रखता है। संशोधित परीक्षा तिथि और समय को यूपीपीआरबी की वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा। परीक्षा प्रक्रिया के सभी मामलों को यूपीपीआरपीबी का निर्णय अंतिम होगा। अभ्यर्थी उसका पालन करने के लिए बाध्य हो गए। बोला अगर कुछ भी ऐसा उनको अनुचित लगता है, ठीक है, सेंटर पे, तो हो अगर कैंसिल भी होता है टाइपिंग टेस्ट तो कैंसिल कर सकता है यूपीपीआरपीबी और उसे पुनः करा सकता है। ये पूरा अधिकार यूपीपीआरपीबी के है और ऐसा होने के लिए वो आप लोगों का कोई वह नहीं है कि आप लोगों की बातें सुनेगा। उसने कह दिया कि फिर से परीक्षा होगी तो होगी और आपको उसका पालन करना होगा। चलो आगे देख लेते हैं। हाँ बस यही दिया गया है, बाकी इसमें आपका कुछ और नहीं है।
हम्म, और थोड़ा सा है इससे रिलेटेड, अभी उसके बाद बता देते हैं क्या क्या है। चलो इसमें आ जाते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में इंस्ट्रक्शन दिया है, ध्यान से पढ़ लेना। <clears throat> अभी क्या है, उपनिरीक्षक गोपनीय पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक टंकण परीक्षा के लिए निर्देश। ठीक है, यहाँ पे आपका गोपनीय और लिपिक के लिए है। क्या क्या है, टंकण परीक्षा हिंदी और अंग्रेजी में होगी। कंप्यूटर टंकण परीक्षा में टंकण की गति हिंदी में 25 शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट आवश्यक है। इस निर्धारित गति के साथ 85% की शुद्धता अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा में सफल घोषित किया जाएगा। अभ्यर्थियों की अंग्रेजी में 500 शब्द का मिलेगा पैराग्राफ और हिंदी में 400 शब्द, 15 मिनट टाइप करने होंगे आपको। हिंदी टंकण के लिए यूनिक कोड मंगल फॉन्ट आपको चाहिए, यहाँ साफ साफ दे दिया है आपको, मंगल फॉन्ट चाहिए। अंग्रेजी टंकण परीक्षा पश्चात 10 मिनट का विराम मिलेगा। पहले अगर जिसका इंग्लिश हिंदी दोनों है उसमें पहले इंग्लिश होगा और इंग्लिश के बाद 10 मिनट का आपको विराम मिलेगा, उसके बाद से आपकी हिंदी टाइपिंग स्टार्ट होगी। टंकण परीक्षा शुरू होने से पहले अभ्यर्थी के कीबोर्ड पर सभी कुंजियों को कामकाज जांच करने के लिए 2 मिनट का समय दिया जाएगा। जैसा आपका डेमो टेस्ट में था, मैंने बताया था कि आपको 2 मिनट का समय दिया जाएगा कि आप पहले चेक कर लो कि आपके कीबोर्ड की सभी कीज सही से काम कर रही हैं कि नहीं काम कर रही हैं। एक बार कीबोर्ड परीक्षा पूरा हो जाने के बाद अभ्यर्थियों के पुष्टि करने के लिए चेकबॉक्स पर क्लिक करना होगा। उन्होंने कीबोर्ड का परीक्षण कर लिया है, ये ठीक काम कर रहा है, जिसके बिना वे आगे नहीं बढ़ पाएंगे। समझ रहे हो, वहां पे आपका लास्ट में आता है, इसीलिए मैंने कहा डेमो जरूर सब लोग दे लेना। वहां पे चेकबॉक्स आता है, आप उस पर क्लिक कर लोगे तो इसका मतलब आपका की जो है सब कुछ सही काम कर रहा है, तब आप आगे बढ़ोगे। इसके बाद कीबोर्ड की खराबी के लिए उठाए गए किसी भी मुद्दे पर विचार नहीं किया जाएगा। तो इस बात को जरूर ध्यान दे लेना कि यहां साफ साफ बोला है कि अगर आपने सही से की नहीं चेक कर लिया उस समय दो मिनट में, और उसके बाद आपने वो चीज चेक बॉक्स पे क्लिक करके आगे बढ़ गए और फिर आपको कोई कीबोर्ड में प्रॉब्लम हो रही है, तो वहां पर एग्जाम इन्विजिलेटर जो है वो आपके लिए एक भी बात सुनेगा नहीं, क्योंकि यहां निर्देश में साफ साफ लिखा हुआ है। तो इस चीजों को बहुत बारीकी से ध्यान रखिएगा, क्योंकि बच्चे कुछ चीजों को पढ़ते नहीं हैं जो निर्देश आपके जारी होते हैं, और इस वजह से उनको खामियाजा एग्जाम हॉल में भुगतना पड़ता है, छोटी छोटी मिस्टेक की वजह से। चलो इसके बाद हाँ, टंकण परीक्षा के लिए कोई नकारात्मक अंकन नहीं है, आप सब जाने नेगेटिव नहीं है। दिए गए गद्यांश को अभ्यर्थी द्वारा यथावत ही टंकित किया जाना अपेक्षित है। जैसा आपको गद्यांश दिया है वैसे ही आप करो, कुछ उल्टा सीधा मत टाइप करना है, यहां साफ साफ लिखा है। यदि किसी तकनीकी गड़बड़ी के कारण परीक्षा स्थगित कर दी जाती है तो अभ्यर्थियों को फिर से टंकण परीक्षा आरंभ करनी होगी। अगर कोई टेक्निकल इशू हो जाता है और आपकी टंकण परीक्षा रुक जाती है तो आपको फिर से जो है वो टंकण परीक्षा स्टार्ट कराएगा आयोग। टंकण परीक्षा पूरा होने के बाद अभ्यर्थी टंकण की गई सामग्री के प्रिंटआउट की दो प्रतियां दी जाएंगी। अच्छा, यहां बोला टंकण परीक्षा पूरा होने के बाद अभ्यर्थी को टंकण की गई सामग्री के प्रिंटआउट की जो भी आप सामग्री प्रिंट मतलब टंकण किए हो उसकी दो प्रतियां दी जाएंगी। टंकण परीक्षा परिसर छोड़ने से पहले दोनों प्रतियों को अभ्यर्थी द्वारा हस्ताक्षरित पर केंद्र और मौजूद निरीक्षक को जमा करना होगा। अच्छा, जो आपका आपने टंकण किया है वो प्रिंट आउट निकलेगा, उन दोनों पे साइन करके मुहर लगेगा और वहीं जमा करना है, बाहर नहीं लेके आना है। यदि कोई अभ्यर्थी हस्ताक्षरित प्रति जमा करने में विफल रहता है तो अभ्यर्थी का अभ्यर्थन रद्द कर दिया जाएगा, यह भी ध्यान रखना। तो इन सब चीजों को ध्यान रखना है कि जो भी चीजें आपको वहां पे कराई जाए उसे करने से पहले आप एग्जाम हॉल को बाहर छोड़कर बाहर नहीं आना है, ठीक है। ये मत छोड़ना कि लेके भाग जाना है उसको। हाँ, अब अकाउंटेंट के लिए देख लो। अकाउंटेंट वालों के लिए अभी तक कॉन्फिडेंशियल और गोपनीय वाला वो आपका मिनिस्टीरियल वाला था, अब हम लोग थोड़ा सा अकाउंट वाले में आ जाते हैं। टंकण परीक्षा केवल हिंदी भाषा में होगी, ठीक है। यहां पर पंद्रह मिनट का पंद्रह गति जो है पंद्रह शब्द, पंद्रह वर्ड पर मिनट है आपका, और हिंदी भाषा के लिए अभ्यर्थियों को पंद्रह मिनट समय दिया जाएगा। ढाई सौ शब्द आपको टाइप करने होंगे, बहुत ही आपका क्या है कम है भाई साहब, बिना कुछ की को टाइपिंग अगर नहीं आती होगा ना तो इसमें तो आराम से हो जाएगा। हिंदी टंकण के लिए यूनिक कोड वही बात है, मंगल फॉन्ट चाहिए। टंकण परीक्षा शुरू होने से पहले उम्मीदवार कीबोर्ड कुंजी को जांचने के लिए दो मिनट आपको दिया जाएगा। वही बाकी सब कुछ सेम लिखा है। इसके बाद कीबोर्ड खराबी में उठाया गया नकारात्मक अंक नहीं है, सेम आपका सब कुछ है, बस आपका बदला क्या है कि आपका वर्ड जो होगा वो पंद्रह वर्ड पर मिनट होगा और आपका जो पैराग्राफ होगा वो ढाई सौ वर्ड का होगा, ठीक है। और समय वही है, पंद्रह मिनट ही आपको दिया जा रहा है। वहां भी पच्चीस वर्ड है लेकिन यहाँ पे पंद्रह वर्ड की स्पीड आपको मांगा है। बाकी सब कुछ सही है, सेम है आपका, जितना उसमें निर्देश था वही सब चीजें हैं, बस ऊपर के दो पॉइंट आपके चेंजेस हैं, ठीक है, ठीक है। बाकी के ऊपर के पॉइंट जो है चेंजेस हैं, तो इतना मैंने ऑलरेडी भी बता रखा था, लेकिन निर्देश है तो उसको अच्छे से पढ़ लेना। कोई दिक्कत कोई समस्या है तो आप वीडियो के कमेंट में जरूर बताना। और जो मैंने शुरुआत में आप लोगों से एक बात कही थी कि भैया अगर आप किसी जगह पे सेलेक्टेड हो, लास्ट में जाते जाते भी मैं वही कह रहा हूँ, तो आप अपने भाइयों अपने साथ जो बच्चे लगे हुए हैं आप उनके बारे में सोचो एक बार और कोशिश करो, अगर आप फाइनली सेलेक्ट हो चुके हैं तो इस एग्जाम को छोड़ दे, एक मेरी प्रार्थना समझिए उन बच्चों के लिए। तो चलिए, अगर कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो आप वीडियो में कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोग इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।